सभी किसान भाई का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vijesh agriculture में। किसान भाई, आज हम बात करेंगे गेहूं की पांच उन्नत किस्मों के बारे में, जैसे बुआई का सही समय क्या है, वैरायटियों की उत्पादन क्षमता के बारे में, इन वैरायटियों की सिंचित और असिंचित क्षेत्रों में बुआई के बारे में, इन वैरायटियों की रोग प्रतिरोधक क्षमता के बारे में। साथ ही हम ये भी बात करेंगे कि इन वैरायटियों की बुआई किन किन राज्यों में हो सकती है और भी महत्वपूर्ण जानकारी साझा करेंगे जो आपकी खेती को और भी लाभकारी बना सकें। पूरी जानकारी के लिए वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। तो चलिए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। पहले नंबर पर हम बात करेंगे गेहूं वैरायटी DBW 222 के बारे में। ये वैरायटी सिंचित क्षेत्रों के लिए उपयुक्त मानी गई है। इसकी मुख्य विशेषता ये है कि ये जल्द ही पकने वाली किस्में हैं। लगभग 140 से 145 दिनों में पककर तैयार हो जाती है। इसकी उत्पादन क्षमता की बात करें तो लगभग 60 से पैंसठ कुंटल प्रति हेक्टेयर तक इसकी उत्पादन देने की क्षमता है। साथ ही ये वैरायटी पत्तियों और बालियों के झुलसा रोग के प्रति सहनशील है। दूसरे नंबर पर हम ले रहे हैं DBW 187 variety को। ये वैरायटी उत्तरी भारत के सिंचित क्षेत्रों के लिए उपयुक्त है। इसकी उत्पादन क्षमता की बात करें तो 55 से 60 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक है। साथ ही इसकी मुख्य विशेषता के बारे में अगर हम बात करें तो यह वैरायटी उच्च तापमान सहन करने की क्षमता रखती है, जो इसे अधिक उपजाऊ बनाती है। साथ ही ये वैरायटी तना और पत्ती के रस्ट रोग के प्रति भी सहनशील है। तीसरे नंबर पर हम ले रहे हैं DBW 303 variety को। इसकी विशेषता की बात करें तो अधिक उत्पादन क्षमता और सूखे की परिस्थितियों में भी सफल है। इसकी उत्पादन क्षमता लगभग 70 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक देने की क्षमता रखती है। यह वैरायटी मुख्य रोग जैसे कंडवा और पत्तियों के रोगों के प्रति सहनशील है। चौथे नंबर पर हम ले रहे हैं DBW 173 को। इसकी विशेषता की बात करें तो देर से बोने वाले क्षेत्रों के लिए उपयुक्त है और इसमें अधिक उत्पादन देने की क्षमता है। इसकी उत्पादन देने की क्षमता लगभग 50 से 55 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक दर्ज की गई है। पाँचवें नंबर पर हम ले रहे हैं 327 गेहूं वैरायटी को। इसकी मुख्य विशेषता की बात करें तो ये वैरायटी सिंचित और असिंचित दोनों प्रकार के क्षेत्रों के लिए उपयुक्त मानी जाती है। साथ ही ये किस्म अधिक उत्पादन देने के लिए भी मानी जाती है। इसकी उत्पादन क्षमता 60 से पैंसठ कुंटल प्रति हेक्टेयर तक मानी जाती है। यह वैरायटी पत्तियों और बालियों के प्रमुख रोगों के प्रति अच्छी प्रतिरोधक क्षमता रखती है। अगर हम इन पांचों वैरायटियों की मुख्य विशेषता और बुआई के समय की बात करें तो पहली विशेषता ये है कि DBW variety को विशेष रूप से अधिक उपज के लिए ही विकसित किया गया है। दूसरी विशेषता, रोग प्रतिरोधकता। अधिकांश DBW variety में रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, जिससे उत्पादन में कमी नहीं आती है।
जलवायु के प्रति अनुकूलन, ये वैरायटियाँ विभिन्न प्रकार के जलवायु में उपयुक्त होती है, जिससे किसान भाई किसी भी प्रकार की परिस्थिति में उन्हें उगा सकते हैं। यह इन वैरायटियों की तीसरी विशेषता है। इसके बाद हम बात करेंगे इन वैरायटियों का बुआई समय क्या है, साथ ही इनमें कौन सी वैरायटी सिंचित और असिंचित वाले क्षेत्रों के लिए उपयुक्त है। अगर हम सिंचित वाले क्षेत्रों की बात करें तो बुआई का सही समय एक से बीस नवंबर तक, जिसे आप DBW दो सौ बाईस और DBW एक सौ सतासी गेहूँ वैरायटी को ले सकते हैं। इसमें कुछ अन्य वैरायटी भी है, जैसे एच डी उनतीस सड़सठ और पी बी डब्ल्यू तीन सौ तिरतालीस वैरायटी भी ले सकते हैं। इस समय बुआई करने से पौधों की जड़ें अच्छी तरह से विकसित होती है और तापमान भी फसल के अनुकूल रहता है। इसके बाद हम बात करेंगे असिंचित वाले क्षेत्रों में कौन सी वैरायटी लगाना है, तो आप DBW तीन सौ तीन और DBW एक सौ तिहत्तर की बुआई 25 नवंबर से 10 नवंबर तक कर सकते हैं। असिंचित क्षेत्रों में बुआई थोड़ी पहले करनी होती है ताकि मिट्टी में नमी का उपयोग बेहतर ढंग से हो सके। इसके बाद हम बात करेंगे देर से बुआई वाली किस्मों की, जैसे DBW एक सौ तिहत्तर, DBW तीन सौ सत्ताईस और एच डी तीस उनसाठ। इन वैरायटियों को 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक लगा सकते हैं। देर से बुआई के लिए तापमान कम होने के कारण किस्मों का चयन महत्वपूर्ण होता है। ये किस्में कम समय में पकने के लिए जानी जाती है और उत्पादन भी अच्छा रहता है। ध्यान रहे, समय पर बुआई करने से उपज में वृद्धि होती है और रोगों का प्रकोप भी कम होता है। अब हम बात करेंगे कि जो मैंने आपको जिन वैरायटियों को बताया है उन वैरायटियों को आप इन राज्यों में बुआई कर सकते हैं, जैसे DBW दो सौ बाईस, इस वैरायटी को पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश। ये वैरायटी सिंचित क्षेत्रों के लिए उपयुक्त है और सामान्यतः उत्तरी भारत के गेहूं उत्पादन राज्यों के लिए बोया जाता है। DBW तीन सौ तीन, इस वैरायटी को बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, असम, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, ये वैरायटी गंगा के मैदानी क्षेत्रों के लिए उपयुक्त मानी गई है और आमतौर पर उत्तरी पश्चिम भारत में भी इनकी बुआई की जाती है। DBW तीन सौ सत्ताईस, इस वैरायटी को पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, ये वैरायटी सिंचित और असिंचित दोनों प्रकार के क्षेत्रों में बोई जा सकती है। और DBW दो सौ बाईस, एक सौ सतासी और तीन सौ सत्ताईस, ये वैरायटी प्रमुख रूप से राजस्थान और मध्य प्रदेश में बोई जाती है। इन राज्यों के कृषि जलवायु और फसल चक्र को ध्यान में रखते हुए किसान भाई अपनी परिस्थितियों के अनुसार सही वैरायटी का चयन कर सकते हैं। उम्मीद है ये जानकारी आपको सही लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और भी हम आपके लिए खेती संबंधी जानकारी जल्द ही लाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।